जिले के शिश्यूं कस्बे के ग्रामीन पिछले करीब एक महा से पानी की किलत का दन्ष झेल रहे हैं आखिर कार परेशान ग्रामीनों का गुस्सा फूट पड़ा ग्रामीनों ने पानी की सूचारू अपूर्ती करने के मांग को लेकर जल्दाय वभा के अधिकारियों कर्मचारियों को एक कमरे में बंद कर दिया जिसके सूचना पर पलसाना से पहुची कनिष्ट अभियंता, अंबिका, पालावत और रानोली थना अधिकारी अर्विन सिंग को भी ग्रामीनों के अक्रूश का सामना करना पड़ा लोगों ने सरपंच प्रतिनिधी गौपाल यादाव पूरव जिला अध्यक्ष सुरेंद्र फुलवाईरिया की अगवाई में मौके पर ही मांग पत्र सोंपकर ततकाल समाधान की मांग पर आड़ गए जिस पर कारवाई करते हुए जल्दा इभा की कनिष्ट अभियनता पालावत ने दो ट्यूबेलों में नई मोटर रखकर चालू कर आई ग्रामिनों ने करमचारियों का ड्यूटी चार्ट लगाने तथा फ्लोराइड युक्त पानी के लिए आरो प्लांट लगाने की मांग की उलेकनी है कि कस्पे में 40 वश पुरानी सप्लाई पाइपलाइन में सैक्ड़ों लिकेज हो गई है वहीं पाइपों में पेड़ों की जड़े फसने से 75 फिस्दी आपूर्ती घट गई है समश्या उस समय जटिल हो गई जब एक माह से करीब दो पमपों की मोटर जलने से आपूर्ती बंद हो गई थी इसके चलते पेजल की समश्या और भी गहरा गई महिलाओं को ही विशेश समश्या होने से वे घड़े और चरिया लेकर जल्दाई भाग के कारले पर आक्रोश कर जटाने पहुच गई मोगे पर मुझूद जल्दाई भाग के कर्मचारियों को कमरे में बंद करके ताला लगा दिया गया मांग पूरी होने पर ही उन्हें बाहर छोड़ा गया उस्टाई भाग करें गरीबागी मारी कि दे मांगी हो और क्या को राज आयए जह जरनार भाई विज्जे प्याल था को सुका हो लो और क्या को सुकाया वापना को बुड़ा दूपा अलाका में तो जयता ख़किया का मांई नहीं बाग जाए कोई पाणी बाग जाए कोई पाणी को पर रहा है कारी का कि पृद्टा जया और करमचार तो आवे तूटी खो दर भाग जाए कोई पाणी को पर रहा चाहिए सर्शीथ की देलेटं का भाग जाजै ने माने समलाओ